Hi everyone, good morning from somewhere in the North Sea. अभी बज रहे हैं सुबह के आठ और दो घंटे में हम पहुंच जाएंगे डेनमार्क। हमारा नॉर्वे से लेकर डेनमार्क तक का सफ़र काफ़ी अच्छा रहा। होप आप लोगों ने भी एंजॉय किया होगा। सो finally हम पहुंच गए कोपेनहेगन। ये डेनमार्क का कैपिटल है। अभी टाइम हो रहा है टेन थर्टी एंड ये सेम क्रूज पे ही हम ओस्लो वापस जाएंगे। सो, हमारे पास है चार घंटे और इस चार घंटे में हमने सिटी को कैसे एक्सप्लोर किया वो आगे वीडियो में आपको दिखेगा।
So we are in Copenhagen, Denmark और अभी यहाँ पे हम लोग कुछ पॉइंट्स है जिसको कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहला जो पॉइंट है that is कास्टलेट, और हमने डी एफ डी एस के जो क्रूज़ से हम आए थे वहाँ से निकलते वक्त ये वाला uh, एक छोटा सा मैप हमने ले लिया है जो कि ना इस सफ़र में हमें हेल्प करेगा, because यहाँ पे नेट वगैरह नहीं चल रहा है। सो, अगर आपके पास लोकल सिम है तो आप देख सकते हो मैप वगैरह, otherwise that will help you. So yes, तो अभी चलते हैं हम अपने पहले लोकेशन जो कि ना है कैस्टलेट।
कास्टलेट एक फोर्ट है। इसको सिक्सटीन्थ सेंचुरी में पेंटागन शेप में बनाया गया था, लाइक अ स्टार। ये नॉर्दर्न यूरोप में सबसे अच्छे संरक्षित किले में से एक है और करेंटली ये एक एक्टिव मिलिट्री एरिया है, but in some portion visitors are allowed and यहाँ पे कोई एंट्री फी नहीं लगता है। ये जो रेड हाउसेज है ना वो बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल है, perfect for taking pictures. And ये सारे कॉमनडेंट्स क्वार्टर्स हैं।
सो, ये जो कैस्टलेट है ये बहुत ही खूबसूरत है, रेड कलर के सारे बिल्डिंग्स हैं लाइक घर वगैरह, और यहाँ पे येलो कलर का एक चर्च भी मुझे दिख रहा है। सो it's very beautiful, ऐसे में तो देखने में बहुत अच्छा लग रहा है। And this is the photogenic place, तो अगर आपको फ़ोटो खींचना अच्छा लगता है सो यहाँ पे आपको बहुत अच्छे अच्छे लोकेशंस मिलेंगे फ़ोटो निकालने के लिए। सो, अभी हम लोग एक और फेमस जगह पे जा रहे हैं, कैस्टलेट के अंदर ही है, आपने बहुत बार पिक्चर्स में देखे होंगे।
So I am talking about this famous windmill. वैसे तो ये सेवनटीन सेंचुरी में बनाया गया था, बट बाद में एक तूफान की वजह से ये डिस्ट्रॉय हो गया था। फिर से उसको एटीन सेंचुरी में बनाया गया है एंड ये बहुत ही खूबसूरत है। कास्टलेट में कुछ समय बिताने के बाद अभी चलते हैं हमारे नेक्स्ट लोकेशन में, जो कि ना कास्टलेट के एकदम बाजू में ही है। सो, हमने एंट्री किया था नॉर्थ गेट से और ये है साउथ गेट।
और साउथ गेट से निकलते हुए सामने एक चर्च दिखेगा, that is our next location. ये है सेंट एल्बन्स चर्च, इसको इंग्लिश चर्च भी बोलते हैं। ये एटीन सेंचुरी में बनाया गया था and it's really beautiful and it's near the beautiful Gefion fountain which represents the birth of Zealand. अभी हम आ गए हैं Danish royal palace, Amalienborg palace. ये एटीन सेंचुरी में बना रॉकोको स्टाइल बिल्डिंग बहुत सुंदर है एंड ये डेनमार्क के रॉयल फैमिली का घर भी है, सो वो लोग यहाँ रहते हैं।
मेरे पीछे जो आप देख रहे हो ये है queen palace and this side is a king palace. I don't know what is the thought behind it, but यहाँ पे दो अलग अलग पैलेसेस हैं किंग एंड क्वीन के। और अगर आपको पैलेस के अंदर का व्यू देखना है तो इस साइड पे मेरे पीछे इधर पे एक म्यूज़ियम है, बट that is chargeable. तो वहाँ पे they have open some portion of the palace.
Palace के एकदम सामने ही है हमारा नेक्स्ट लोकेशन जो कि ना है Frederick church, also known as marble church. बेहद खूबसूरत ये चर्च का जो डोम है वो पूरे नॉर्दर्न यूरोप में सबसे बड़ा डोम है। एंड ये चर्च पहले तो डिसाइड हुआ था मार्बल से बनाया जाएगा, बट बजट के कारण फिर इसको लाइमस्टोन ब्लॉक से बनाया गया था एंड इस पूरे चर्च को बनने में डेढ़ सौ साल लगे थे। Now is the time for canal ride and ये है उसका टिकट काउंटर। तो चलिए पहले टिकट ले लेते हैं। यहाँ पर person ticket price one zero nine D K K है। ये कैनल राइड है nyhavn में और ये बहुत ही फेमस जगह है। कोई भी अगर डेनमार्क विजिट करता है तो वो ज़रूर यहाँ आता है एंड कैनल टूर भी बहुत पॉपुलर एक्टिविटी है कोपेनहेगन में। सिक्सटीन सेंचुरी में डैनो स्वीडिश वॉर में डैनिश लोगों ने स्वीडिश लोगों को हरा दिया था एंड उनसे ये कैनल खुदवाया था। ये है कोपेनहेगन ओपेरा हाउस। ये है क्वीन का यॉट डैनेब्रॉग। टोटल एक घंटे का टूर है एंड इसमें ऑलमोस्ट कोपेनहेगन के सारे अट्रैक्शन कवर करते हैं, which makes it easy for you to decide which place you would like to explore more. ये है डैनिश थिएटर एंड ये है मार्मोर ब्रॉयन, मार्बल ब्रिज।
ये है famous the little mermaid statue. इसको देखने बहुत ज़्यादा भीड़ होती है, बट ये स्टैचू का साइज़ वैसा नहीं है जैसा हम एक्सपेक्ट करते हैं, ये काफ़ी छोटा है। ये है निकोलास कुंस्थाल, यहाँ पे इंटरनेशनल कॉन्टेम्पररी आर्ट एग्जीबिशन होता है। ये है कोपेनहेगन का स्टॉक एक्सचेंज बिल्डिंग एंड ये बना था सेवनटीन सेंचुरी में। एक घंटे का कैनल टूर अगर मैं इस वीडियो में दिखाने जाऊं तो ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी एंड आपको मज़ा भी नहीं आएगा। तो ये ब्यूटीफुल सा कैनल राइड का मैं अलग एक वीडियो डालूंगी, तो ज़रूर से उसको चेक करना। सो, हम लोगों का कैनल राइड हो गया है and it was a very good experience. तो अभी वक्त है कुछ खाने पीने का एंड हम लोग ढूंढ रहे हैं मैकडी, because बाहर मैकडी से बेटर ऑप्शन कुछ नहीं होता है। सो लकीली हमें मैकडी मिल गई, बट बहुत ज़्यादा भीड़ थी तो टाइम लगता है and we didn't have much time. फिर हम आए ये सुवेनियर शॉप में, यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस थे। तो जैसे कि ना लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि सुवेनियर्स आप कोपेनहेगन से लेना, क्रूज से मत लेना। यहाँ आपको प्राइस ठीक ठाक मिलेगा एंड ऑप्शंस भी ज़्यादा मिलेंगे, तो आप देख ही पा रहे हो। तो यहाँ से मैंने लिए कुछ सुवेनियर्स एंड then यहाँ से हम निकल गए पोर्ट की तरफ, because अभी बोर्डिंग का भी टाइम हो रहा था। आप लोगों को बहुत लोग साइकिलिंग करते हुए दिख रहे होंगे। तो आज यहाँ पे है आयरन मैन ट्रायथलॉन, जिसमें पार्टिसिपेंट्स को करनी पड़ती है थ्री पॉइंट एट किलोमीटर्स की स्विमिंग, फिर वन एटी किलोमीटर्स की cycling and then forty two kilometres की रनिंग। ओह, सच में जो लोग इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, hats off to them.
Myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man.
I just gotta get through, gotta get through.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a
ये हमारी क्रूज़ खड़ी है, तो चलिए अभी अंदर चलते हैं। बोर्डिंग में आपको आपका passport, resident card and boarding pass show करना पड़ता है, तो उसको हैंडी रखिएगा। And it's time to leave Copenhagen. It was short but we enjoyed a lot.
So हम लोग का डेनमार्क का जो ट्रिप था वो ख़त्म होने को है और अभी हम लोग घर वापस जा रहे हैं ओस्लो, सेम क्रूज से D F D S. तो I hope कि आप लोगों को भी हमारा ये ट्रिप अच्छा लगा होगा। सो या एंड आज हमारा थोड़ा सा प्लान है शॉपिंग करने का टैक्स फ्री सेशन में। तो that is it for today's video. I hope आप लोगों ने हमारे साथ इस ट्रिप को एंजॉय किया होगा। So see you soon in my next video. Till then do like, share, comment and subscribe to our YouTube channel. Bye bye guys. Cheers.